एक ब्राह्मन रहते थे पंडी जी इनका नाम था आत्म देव शरमाग्ड क्या नाम था ? आत्म देव भी वो जैसी आराम ध्यान से सुनना भायया कता राह्मन का नाम आत्म देव पत्नी का नाम धुंदली देवी ब्राम्हर तो बड़े सज्जन, करम कांडी, भक्त, क्या कहना भक्ती का, लेकिन इनकी पत्नी ठीक भिप्रीत, ठीक उल्टी, अच्छा पत्नी होती है सब की खतरना, कई लोगों की नहीं है, तुम लोगों की नहीं है, तुम लोग मत डरो, ये बात तो हम दूसरों की बता रह तो आत्म देओ की पत्नी धुंदली, धुंदली बड़ी ही खतरना, कैसी खतरना, आहा, ब्राम्हर देउता जितने आचार्य, इनकी पत्नी उतनी ही बेकार, जब तक पडोसी पडोसन से लाठी चार्ज ना हो जाए, तब तक धुंदली देवी भोजन ही नहीं करती, इतनी खतरना, अच्छा लड़ाई करें सो तो ठीक हैं, लेकिन लडने के लिए घर के बाहर आजावें, और घर के बाहर आकर पानी का मटका बगल में दबाएं, तो किसी ने पूचा तुम पानी का मटका क्यों लिए रहती, बोले बा, गाली बगते हैं तो मुँ सूख जाता है, म गाली नहीं भाग जाएं, गाली कौन सुनेगा, बोलो जैसी आरा, एंसी भी देवियां होती है, राम जी बचाएं, बैसे हम एक बात हमेसा बोलती हैं, एक बार हम बोल रहे थे किसी को सुनो, एक ब्यक्ति बोला, गुरु जी, हमें तो अपना टाइम टेवल बदलना है, हम गादी बदलो जाएं, गाड़ी बदलो, बंगला बदलो, जहां स्री मती जी आजाएंगी, तो टीवी का चैनल भी नहीं बदल पाओगे, पर टीवी के चैनल में भी खत्रा है, बोलो जैसी आरा, तो मने टीवी चैनल बदना, उन्होंने जो है भोजन बनाने का प्रोगाम बोलो जैसी आराम, जोर से बोलो, और जोर से बोलो, तो ब्राम्मण दे उता, बड़ी धर्मात्मा, लिके पतनी बड़ी खतननाक धुन्दिली दे भी, भगवान की कृपासे ब्राम्मण के घर पे सब कुछ है, पर अच्छा खासा मकान है, पतनी है, इज्जत है, यस है, कीर् है, बस एक कमी है, क्या, संतान में है, और सुनो, इस्तरी कितनी भी सुन्दर हो, पर मांग ना भरी हो, अच्छी नहीं लगती, कितनी भी सुन्दर हो, पर अगर मांग में सुन्दूर ना हो ना, अच्छी नहीं लगती, उसी प्रकार किसी के भी घर पर कितनी भी संपत्ति ह लेकिन अगर पुत्र ना हो तो वो समपत्ति भी किसी काम की नहीं होती है पत्विन सूनी मांग, पुत्र विन है घर सूना, अद्धुई मुक्ती के मार्ग, घर विन वर्दूना तोनों आवश्चक आपाद। ब्रामण दिवता कि कोई संतान नहीं, इतने अभागी, घर पे कोई भी गाय माता लावें न, ए राम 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 राम, गाय माता घर पर तो आजाबें, लिकिन भाईया, घर पर आती ही गाय माता बच्छडी देना बंद कर दी, पेड लगाते हैं, पेड तो बड़ा हो जा आता, फल नहीं आता, में ने कॉन सुपाप कियो, ब्राम राम रोत रोने लगे, आँखों में आसु भर के परमात्मा को देख हृ मैं ने कॉन सुपाप कियो, हरी जी तुमने जो दुखें सो दियो, प्रभू जी तुमने जो दुख है सोदियो पापी के घर होए पर संत समागम हरी कथा तुलसी दुर लभदोए भगवान की कथा और संतों का संग ये भगवान की करपा से ही प्राप्त होते हैं बरना रुप्या पैसा पतनी संतान्तों पापी के घर पर भी होते हैं बोलो जैस यारा दूसरी बाद आज हमारी अम्रित कल्यार सेवा ट्रस्ट की टीम और हमारी सेलेंद सरमाजी इस कता की यजमान बने हमें लग रहा आपको लग रहा हूं ना लग रहा हूं आज तुम्हारे ऊपर बैठे बैठे पूरुबज भी बड़े गदगद हो रहे होंगे कि हमारे बंस म यसा पूत जाया है जिसने पूरी ग्रेटर नगलिड़ी को ग्रेटर नोइडा के लोगों को भगवान का बनाया है हमारे बैया जी तो ये सबको सबको प्राप्त नहीं होता कितने अमीर लोग नहीं है यहाँ पर क्या सब कथा करवा पाए? बोलो हाँ जी या ना जी बोलो कितने लोग नहीं है पर ये मंडली ही क्यों ये सेवा ट्रश्ट के सदस ही क्यों क्यों क्योंकि सुत्दारा अरुलक्षमी पापी के घर होए लेकिन संत समागम हरीकथा तुलिसी दुर लब दो लाम की क्रपा से होता है राम काम बोलो राम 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 बोलो राम राम राम, बोलो राम राम, बोलो राम राम, बोलो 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 र रम किक पांसे होता है रम, रम मेरा दानी भी होते तो अभ्यमानी भी भई हैं किसी को ग्यान हो जाए तो ग्यान का अभ्यमान दान दे दो तो दान का अभ्यमान लेकिन दान दे कर जो भूले उसका भी होता ना दान दे कर जो भूले उसका भी होता ना बला बला राम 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 दास थीरंद ने मन में बिचारा प्रभु का नाम यो दिल से उचारा राम के भरोसी तो मिल जाएं हनुमा राम के भरोसी तो मिल जाएं हनुमा राम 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 बोलो राम राम अच्छा स्वानूं क्या बात है भगवान की कता सुत्दारा अरुलक्षमी पापी के घर होई परसंत समागम हरी कता तुलिसी दुर लभदोए पापी के घर पैसा होता पत्नी होती, फुत्र होते walls लेकिन संतों का आगमन और भगवान की गत्था पापी को नहीं मिलती जो पापी होते हैं बेहट जाते हैं जो प्रभू के होते हैं वो इस आयोजन की कृपा को पाचाते हैं इसलिए तो राम की क्रपा से होता है राम काम बोलो बोलो पागलो देखो तो ब्राम्भर का नाम आत्मदेव आत्मदेव की पत्नी का नाम धुंदली धुंदली बड़ी खतना जब तक पड़ोसी से लाठी चार्ज ना हो जाए तब तक यह देवी जी किचन में पैर ही नहीं रखती एक बात और बोलें बुरा मत मानना जिन जिन की सिरी मती आ गई पर उनकी अपनी मती कम चलती जिनकी भी सिरी मती आ जाती उनकी फर खुद की मती कम चलती फर पूरी सिरी मती की ही चलती बोलो जैसी आ रहा है जोर से बोलो लेकिन दूसरी बात और सुनो इसी का दूसरा उत्तर सुनो एक बार ब्रिंदावन में एक पंडाजी संकल्पिक रहे थे मैं बोला क्रिष्नपक्षे तो दूसरे पंडाजी बोले क्रिष्नपक्ष है कि Pod तो में तो आता ही नहीं है भांग खा कर बैठ गये सुकलपक्ष की जगा क्रिष्नपक्ष बोल रहे राम की कृपास होता है राम काम दुन्दली देवी बड़ी विचित्र और इनके घर पर कोई भी संतान नहीं पुत्र नहीं है और पुत्र के बिना सब कुछ बेकार होता बोलो जैस या राम क्या किया जाए राम मर्द्योता को हर कोई ताने देता अचा एक बात और बोलें किसी भी व्यप्ति के पास में कोई बस्तू हो उसकी कीमत हो करोडों की पर वो दो कौरी की समझता है और कोई बस्तू ना हो उसकी कीमत हो दो कौरी की उसे करोडों की समझता है यह हम लोगों की आदत है जो है अपने पास उसकी कीमत कम समझते जो नहीं है वो दो कौनी की चीज़ भी करूरों की समझते और हम लोगों के पास बढ़िया क्या है हमारो धन राधा स्री राधा स्री राधा संतों का भगवान के भगतों का परम धन राधा नाम है जिसके जीवन में है हनुमान वही है इस दुनिया में बलवान बलो जैस यारा ब्राम मरने सोचा हमारे कोई संतान नहीं है से अच्छा तो मर जाना चाहिए जंगल गए किसी लिए मरने के अच्छा मरने बाले लोग भी खतरनाक होते हैं एक बेहन जी आत्महत्या करने जा रही थी आत्महत्या करने अब यह मत पूचना के वो ग्रेटर नोईडा की थी उनका नाम था मुन्नी बाई मुन्नी बाई मुन्नी बाई आत्महत्या करने जा रही थी लेकिन मरने के पहले पालर में घुस गई ब्यूटी पालर तो किसी ने पूचा तुम तो ट्रेंड के नीचे मरने जा रही थी ब्यूटी पालर के हो आ गई बुले बाई कल हमारी ब्रेकिंग नीज बनेगी तो चेहरा खड़ाब नहीं आएगा बता बोलो जैसी आ रहा हूँ अब ये मत पूचना के वो यहीं ग्रेटर इंडोडा में रहती थी ये भी नहीं बताएंगे के वो स्वर्ण नगरी में रहती थी क्योंकि हमारे पंडीजी स्वर्ण नगरी में रहते हैं बोलो जैसी आ रहा हूँ जोर से बोला, और जोर से बोला, तो ब्राम्हण दे उता मरने के लिए बन में गए, क्यों कि कोई संतान ही नहीं है तो इससे अच्छा मर जाना ही ठीक है, बन में बैठे, बन में बैठे बैठे बहगवान को याद करते करते ब्राम्हण रोने लगे, हरी जी मैंने कौन सुपाप कियो हरी जी मैंने कौन सुपाप कियो कौन सुपाप कियो प्रभुजी मैंने कौन सपाखु कियो आँखों से धर-धर करके आसु बहाने लगे एक महत्मा चले जा रहे थे महत्मा की नजर ब्राम्हण पर पड़ी महत्मा ने सोचा कोई भगवान का भक्त है भगवान के लिए रो रहा इतने बन में चलो बात करें पंडी जी राम राम क्यों रो रहों प्रभु की याद में तुम्हारी याद आती है बताओ क्या करें मों तुम्हारी याद आती है बताओ क्या करें मों चले तो ना भुचलने दे रुके तो ना लुकने दे क्या आप भगवान युगल सरकार स्री कृष्ण माधा नंद नंद यसोदा नंद चित चोर माखन चोर मुल्ली मनोहर चलिया गरधारी बनवारी नंद लाल यसोदा के लाल ब्रज के कनया चैया स्री कृष्ण चंदर की याद में रो रहे हैं ब्रामर देथा बोले हम उनके लिए नहीं रो रहे हैं फिर किसके लिए रो रहे हैं अरे बोले हमारे कोई संतान नहीं है पुत्र के लिए रो रहे हैं महत्मा मन ही मन सोचने लगे जय हो हम तो सोच रहे ते यह भगवान का भक्त है यह तो बेटा का भक्त है कोई बात नहीं ब्राम्मर देवता बेटा किसी के नहीं हुए महत्मा ने समझाया किसी के नहीं हुए जिनके बेटा है वो भी रो रहे बेटों के चक्कर में मत पड़ो भगवान का भजन करो कल्यान हो जाएगा सब भेकार है कोई किसी का नहीं है सारत लागी का नहीं सब प्रीती लाम चरित मानस में गोष्वामी कलीकुल सिकर पावनामताब सरी तुलसिदाज जी कहते सोरे नर मूनी साब की यह रीती सोरे नर मूनी साब की यह रीती करते नर मूनी साब की यह रीती को यह रीती सुर नर्मूनी सब की यही थी सानत लागी कने सब प्रीती स्वारत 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 लागी कने सब प्रीती कुर्णर मुन्जब की नहीं की जैसी आराम जैसी आराम जैसी आराम जैसी आराम भाई क्या ग्रेटन नुडा के पागलो इस संसार में कोई भी अपना नहीं है क्या भाई क्या बहें क्या मात्-क्या-पित्त्त ऐन्म क्या संता है सब इस दुनिया में तुमसे प्रें बहें एको जब Suswa repkel याद रखना जब तक तुम्हारी जेव गरम रहेगी, चहरे पर चमक रहेगी सहतो लोग तुम्हारे पीछे रहेंगे और जेव जो गरम हटी और चेहरी की चमक गई कोई तुमको राम-राम करते भी नहीं पूछेगा कि यह दुनिया का सभाव कि अरे काम पड़े कछू और है काम पड़े कछू और है काम कड़े कछू और जब तक साधी नहीं होती है तो जो मौर होता ना दूले का सहरा उसे कितने संजो करके रखते हैं जब तक साधी नहीं होती है एक दम ऐसे रखते हैं जैसे दूसरे पिता जी हो बोलो जैसी या राम और जहां साधी हुई ऐसे फैंक दिया जाता है जैसे घी से निकाल कर मक्षी को फैंक देते हैं इसलिए ये दुनिया की रीती है मेरे पागलो ये दुनिया का सुभाव है कोई किसी का नहीं ना कोई अपना था ना है ना रहेगा केबल गोबिंद और माधाव अपने हैं थे और केबल वही अपने रहेंगे मोहे लागी लगाने गूरू चायरे नै मोहे लागी लगाने गूरू चायरे मीरा भाई हरी बिन कौन हमारो हरी बिन कौन हमारो हरी बिन कोच रहें ब्रामण देवता तुम रो मत आसू मत बहाओ बेटा किसी का नहीं हुआ भगवान को भजो नाम जब करो आत्म देव ब्रामण बोले महतमा जी तुम क्या जानो बेटे का सुख है पापा पापा कहता हुआ जब बेटा गोद में आता है कान में रसगुला सा गुल्याता है आप क्या जानो आप तो ठेरे सादू महतमा तुम्हें क्या पता बेटे का सुख क्या होता हम ग्रहस्तियों को पता है पापा पापा कान में रसगुला सा गुल्याता है अच्छा हो कि महाराज हमें तो बेटा ही चाहिए भगवान नीं चाहिए ये भगवान कितने बचत्रादमीं हूं कि चलो हम तुमारे भाग को पढ़ते हूं महत्मा ने आत्मी देव ब्रामभर के भाग को पढ़ा, मस्तक की रेखा पढ़ करके कहा, अरे पंडिक जी, तुम एक जनम की बात कर ले, सत्य जनमा ववधी नई वचा, सत्य जनमा ववधी तो पुत्रो नई वचा, नई वचा, साथ जनम तक तुम्हारे भाग में कोई भी पुत्र नहीं है एक जनम छोड़ो सप्त जनमा बववधी तव पुत्रों नई वचा नई वचा साथ जनम तक एक भी बेटा नहीं होगा क्या महराज? हाँ अब तो सिर्फ टक दिया महराज हमारे कोई संता नहीं होगी तो हम प्राण तुम्हारे चर्णों में त्याग देंगी अब ब्राम मर की हत्या भोगने को तैयार हो जाओ महत्मा बोले लो बताओ खाम खाँ कहां में हम कहां से हमने मोल आफत ले ली हम अच्छे खासे चले जा रहे थी महत्मा ने बहुत समझाया नहीं माने तो महत्मा बोले ठीक है कोई बात लो यह फल ले लो अपनी पत्नी को खिला देना भगवान ने चाहा तो तुम्हारे घर पर भी बेटा होगा यह हो महराज अच्छा महराज कोई नियम तो नहीं करना हाँ दो तीन नियम करना ब्रह्मचर्य का पालन करना भगवान का भजन करना और जाओ तुम्हारे स्वयोग बालक होगा जय हो पंडी जी महात्मा को प्रिणाम किया ब्रह्मचर्य देउता ने फल लिया घर आए पंडी जी की पत्नी का नाम धुंदली अपनी पत्नी को वो फल लिया देभी जी यह खालो भगवान ने चाहा तो नो महीने बाद अपने घर पर बेटा होगा पुसियां आएंगी जय जयकार होगी ब्राम मर्देवता तो इतना कहिके चले गए जंग घर में गाउं में मित्रों के पास अपत्नी तो थी खतर ना अप फल लिये बैठी खाओं के ना खाओं इतने में पडोसन आ गई अरी बेहन बड़ी चिंता में दिखाई पड़ रही क्या बात है हाँ बेहन तु ठीक आ गई मैं तो बड़ी परिसान बेटी सुबह से क्या हो गया बेहन मैं क्या बता हूं मेरे पती देव ये फल लाए है वो कह रहे ते खा ले न तेरे घर पर तो भगवान ने चाहा तो अपने घर पर बेटा होगा और तू ही बता कहीं फल खाने से बेटा होते हैं पड़ोसन ने समझाया संतों का प्रशाद है पालो क्या पता काम कर जाए अच्छा बेहन मैं खातों लूँ पर मैं तुमसे कुछ पूछू हाँ पूछ मैने सुना है जो इस्त्री गर्ववती हो जाती है वो दौड नहीं पाती तो पड़ोसन ने कहा तुझे कौनसा आर्मी तो अर्ती की भरती में थोड़ी जाना है जो तुझे दौड लगाना है तो धुंदली देवी कहती है नहीं नहीं बहन सायत घर में आग लग गई ऑ घर में आग लगी तो सब तो भाग जाएंगे मैं नहीं भड़ो पाऊंगी और जल करके मर जाऊंगी पड़ोसन ने कहा गारंटी धोड़ी है कि आग लगेगी जरूरी धोड़ी है तो धुन्दली देवी बोली तुम गारंटी लोगे आग नहीं लगेगी मुली ये तो गारंटी नहीं ले सकते दूसरी बात बेहन हमने सुना जो इस्तरी गर्बवती हो जाती है उसका रूप सौंधर ये चला जाता है पड़ोसन ने कहा अरे तुझे बंस बढ़ाना है भगवान की कृपा को पाना है ये अपना रूप सौंधर ये देखना है तू बाते मत बना पाले प्रशाद नहीं पाया पड़ोसन भग गई इतने में धुंदली की बहन आई उस पर भगवान की बड़ी कृपा फलवक्षेन गर भश्या धुंदली की बहन के ऊपर भगवान की इतनी कृपा इतनी कृपा इतनी कृपा कि घर पर वो तीन-चार बच्चे छोड़कर आई एक बच्चा आंगे चल रहा एक बच्चा उंगली पकड़े एक बच्चे को गोद में लिए एक पेट में कोख में पल रहा पूरी किर्कट टीम तैया, अरी धुंदली सिताराम, ठीक आ गहीं बहन, आओ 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 बहन सिताराम सिताराम, क्या बात है धुंदली मूलटकाए बैटी है, क्या बताओं, हमारे पती देओ फल लाए है, कह रहते खाले न, बेटा होगा, बताओ, संतों का दिया है, खाऊं या ना खाऊं, दुंदली की बहन तो चायती थी ये खाए न, और नहीं खाएगा तो ठीक रहेगा, कम से कम नहीं खाएगा, तो एकाद बच्चा इसका यहीं सेट हो जाएगा, संपत्ती मिल जाएगा, अरी ओ बहन, बाबाओं के चक्कर मैं मत पढ़, बाबा बेरा आगी हैं, ना जाने कौन सो मंत्र फूंक के फलकावाद हैं, तू पागल हो जाए, बाबरी हो जाए, बसीकरन हो जाए, बरबाद है जाएगी, हाँ, सही बाद है, पर हमारे पती तो बड़े कॉन्विडेंस से कह रहे थे, कि फलकालो जह जह हो जाएगी, हाँ, एक काम करें ज्यादा मत घबडाओ, जूट मूट का गर्भवती होने का नाटक सुरू कर दो, हमारी कोख में बालक पल रहा, जब भी कुछ होगा, हम तम्हें सौप देंगे, इस फलका ज्या करें, हाँ, जो फल है न, एक काम करो, ये जो गाय है न, गाय ने आज तक बच्छडा नहीं दिया, इसे खिला दिया, असली होगा तो दिख जाएगा, गाय को फल खिला दिया, खुद गर्भवती होने का नाटक करने लगी, कालांतर में, धुन्दली की बहन के एक बेटा हुआ, रातों रात धुन्दली को दे दिया, भगवान की कृपा हो गई, बेटा हो गया, और धुन्दली देवी ने जूट मूट का बना कर, अपने पती को भी बता दिया, स्वामी जी, बधाई हो, बेटा हुआ है, ब्राम्मर सीधे साधे, खुसी हो गया, डोल नंगाडे बजवाए, बा, बा, बेटा हो गया, लोग हमारे उपर बहुत हस रहे थे, अब सब के मूँ बंद हो गया, लेकिन समय की बात है, समय बड़ा बिचित्र होता है, इनके बेटा हुआ सो तो ठीक है, जो फल गाए को घिलाया था, गाए के भी एक बच्चे का जन्म हुआ, लेकिन बच्छडा या बच्छडी नहीं, कान गउ जैसे, बांकी पूरा मानाव जैसा एक बालक हुआ, अब तो चारों दिशाओं में चमतकार का नाम फेल गया, भया, पंडी जी के घर पे पहले एक भी संतान नहीं थी, अब तो गाए के भी बेटा होने लगे, लोग तमासा देखने वाली आने लगे, जै हो, जै हो, जै हो, ब्राम्मण दे होता, एक दिन अपने बालक का नाम रखने लगे, गाय का जो बालक था, उसके कान गउजैसे थे, इसलिए उस बालक का नाम रखा, गउकरण, क्या रखा, गोकरण, और अपने बालक का नाम रखी रहते, तब तक पत्नी आ गई, महराज, क्या कर रहे हो, देवी जी, बेटा का नाम रख रहे है, अरे महराज, नौ महीना कष्ट हमने जेला है, नाम रखने का अधिकार भी हमको इदेओ, ठीक है, ठीक है, तुम रख लो, क्या, महराज, हमारा नाम है धुंदली, हमारे बेटे का नाम होगा धुंदकारी, और भागबत पढ़ियेगा, तो भागबत में बरनन आया, गोउकरनों पंडितों ग्यानी, धुंदकारी श्चा महाँ खला, गोउकरन तो पंडित और ज्यानी बने, लेकिन धुंदकारी इतना बड़ा खल बना, कि बड़ा होते ही, छोटे से ही, छोटे छोटे बच्चों को पीटने लगा, छोटा बच्चा पल्ने में सो रहा हो, तो धुंदकारी इतना खतरनाक हुआ कि पल्ने में जाए, टांग खीचे, चार छे चाटा मारे, और गोउकरनों बाग जाए, कोई अंधा ब्यक्ती रस्ता पूछे, तो दूसरे गाउं में जाने का रस्ता बता दे, कहीं कुवा में गिरने का रस्ता बता दे, जाके अंधे ब्यक्ती को कुवा में गिरायाबे, अफे बड़ी अत्ताली बजा के कहो, आजा बाबा, उपर आजा, आजा उपर, ताली जावे तो घोकरण तो घ्यानी हुए लेकिन धुंदली की बेहन का जो बेटा था जिसका नाम धुंदकारी रखा वो महां खल हुआ अत्याचारी हुआ बड़ा होते फिताजी को पिटाई लगाई इतनी धुनाई दी पिताजी को आत्म देवराम्वर को पंडिश जी को कि क्य कहना बोले पिता जी लाओ माल माटेरियल कहां रखा है कि बेश्याओं का संग करने लगा पंडिजी उस दिन भी रो रहे थे क्यों बेटा नहीं है आज फिर पंडिजी रो रहे क्यों बेटा क्यों है आज फिर आसु बहाने लगें तब गोकरन ने समझाया पिता जी इस संसार में ना कोई अपना है ना कोई हमारा ना कोई तुम्हारा इस संसार में तो परमात्मा ही केवल हमारी है इसलिए पुत्र का मोह छोड़ो बन जाओ भगवान की भगतिव देखो बन सब्दी कितना अच्छा है बन बन जाओ भगवान के बन जाओ बन जाओ भगवान के बन जाओ राम जी भी जब तक बन नहीं गए तक तक बन नहीं गए राम जी जब बन गए तो दसरत नंदन राम से मर्यादा पुर्षोत्तम स्री राम बन गए इसलिए कितना अच्छा संकेत है बन जाओ सो बन जाओ बन जाओ सो बन जाओ परमात्मा के हो जाओ बोलो जैस याराम जोर से बोलो और जोर से बोलो देखो ब्यक्ति वही है जो ज्ञान का सदपयोग करता गोकरणों पंडितों ज्ञानी धुंदेकारिष्चा महाँ खला देखो भाईया संतों का प्रशाद जिसके साथ होता न वो खल नहीं होता अच्छा एक बार हम सोच रहे थे खल का मतलब क्या होता खल क का मतलब क्या होता खल का मतलब जो हमने निकाला वो बताते हैं खामाने खाए और लामाने लड़े जो केवल खाए और लड़े उसी का नाम खल और इसका एक और अर्थ है खल का दूसरा अर्थ यह है खामाने खाए लामाने लड़े जिसका खाए उसी से लड़े उसी का नाम खल वोला जीता रहा हूं जोर से वोला तो गोकरन पंडितो ग्यानी धुद्धकारिस जा महाखला गोकरन पंडितो हुआ ग्यानी हुआ लिक धुन्दकारी बड़ा बेकार पिता को ही मारा पिता जी से गाँ स्वारत थे लागी गोकरन जी वोले चले जा बेता के चक्कर मैं मत पढ़ में तो ख़पड़िया और भीट जाए եा साफ चोड प्चाड के बन में चले गए जंगल में और सब बहुत प्यारा है बन वन बन नहीं वा न वन सब्त बहुत प्यारा जो भी वन गया वो बन गया जो भी वन गया वो बन गया और एक बात और आयू में भी वन लगता है पचास के बाद जो आयू आती इंक्यावन बावन तो इंक्यावन में भी वन लगता तो जब इंक्यावन वन लग जाए तो सब ग्रहस्ती छोड़ और वन चले जाना चाहिए लेकिन अगर ये बात हम कहेंगे तो सब लोग कहेंगे जय हो आपकी अभी तो सोने के टेमा है बच्चों को खिलाने के अभी इंक्यावन वामन लग गया आपके रहे बन जा पर तो ठीक ही है आपकी कथा नहीं वन जाने से भर नहीं होता वन का बासनाओं से मुक्ति बासना कामना कामना के मुक्ति के लिए ही इंसान बन जाता है और हम तो वहीं कहेंगे स्तरेष्ठ त्यागी वही है जो घर में रहकर के भी कामनाओं को त्याग दे और परमातमा की कामना करने लगे वही सबसे बड़ा त्यागी है वही सबसे बड़ा त्यागी है स्री राम जै राम तो आत्म जो ब्रामभण बन में गए एक दिन मा को भी धुंदकारी ने मारा पांच बेस्याओं को घर पर लाकर रख दिया माता जी भी कुए में गिर कर मर गई पांच बेस्याओं का संग धुंदकारी करने लगा तो राजा के घर चोरी करने गया बेस्याओं ने सोचा पकड़ा जाएगा राजा पकड़ेगा तो इसको भी सजा देगा हमको भी फांसी देगा राजा की डर के कारण उन बेश्याव ने रात को धुन्दकारी को मदरा पान करवाया मदरा पान करवा करके धुन्दकारी के गले में फांसी का फंदा डाल कर मार डाला स्वारत लागी अर सुर्णर मुनी सब की एहरी दी सुर्णर मुनी अर्शी एहरी दी स्वारत लागी करहें सब प्रीति स्वारत लागी करहें सब प्रीति स्री राम जे राम स्री राम जे राम जे जे राम जो स्वार्थ करता है स्वार्थ वस्पृति करता है उसका इस दुनिया में कोई स्थान नहीं लेकिन इस दुनिया में तुम्हें जितने भी मिलेंगे वो सब स्वार्थी ही मिलेंगे बोलो जैस यारा जहां स्वार्थ खतम होगा तो लोग राम राम भी नहीं करेंगे इसलिए भईया बच के रहना ओ साधू भाई बच के रहना जरा संसार से आप बच करके रहना आहा हा स्वारत लागी करेंश भूपी पिता जी बन में जाईये बन में चले गए पांचम बेस्याओं ने धंदकारी को मार डाला मार डाला वहीं जमीन में गाड़ दिया गोकरन बिचारा गया मैं स्राथ पिंडदान करने गया बापस आया तो रात के समय एक प्रेत सताने लगा एक बात बोलें यहां प्रेत से याद आया किसी इंसान को बता दिया जाए उस गली से मत निकलना वहां प्रेत रहता है कया चित रात को अगर अकेले में वहीं से निकलना पड़ें फिर इतने हनमान जी आद आते हैं इतने जै हनमान ग्यान गुन सागर जै कपी से और भूद पिसाच बाली चोपाई आया भूद पिसाच नकच नहीं आपें इतने बजरंग वली आद आते हैं बहुत अच्छा देखो हम बताना ये चाहिए गाओं के एक जूटे आदमी ने बता दिया वहां से मत निकलना प्रेत रहते हैं और हमें गाओं के उस जूटे आदमी की बात पर और प्रेत पर भरोसा हो जाता है लेकिन हमारी रामायन हजारों सालों से चिल्ला रही कि भगवान कन कन में रहते हैं तो जहां प्रेत रहता है वहां परमात्मा भी तो वस्ते हैं लेकिन प्रेत पर भरोसा है परमात्मा पर नहीं इसी को निकालने के लिए भगवान की कथा की आव सकता है प्रेत बनकर धुंदकारी सताने लगा गोकर ने पूँचा कौन हो भाईया हम तुम्हारा बड़ा भाई धुंदकारी है अरे तुम प्रेत बन गए हमने तो तुम्हारे नाम से गया जी में पिंड़दान की है फिर भी तुम प्रेत बने दुंदकारी कहता है भाई हम कोई साधारन पापी नहीं है नंबर एक के पापी है हमारे नाम से तुम हजार बार गया में पिंडदान करो फिर भी हमारा कल्यान होने बाला नहीं है क्या किया जाए अब तो आप ही उपाए बताओ भाता जी ठीक है तुम चिंता मत करो हम कल कोई उपाए निकाल प्राता काल सूर्य भगवान को अर्ग दिया गोकरन जी आप अपने भाई को भागवत की कथा सुनाओ भागवत की कथा सुनने से भूत प्रीत निकट नहीं आता है और प्रेतों की मुक्ती हो जाती है किसी को पित्र दोस लगा हो भागवत का पाट करवाना चाहिए आम साथ गाट के बास पर गोकरन जी कथा सुनाने लगे तो एक साथ गाट के बास पर धुंदकारी आकर बैट गया पहले दिन की कथा हुई पहली गाट फट गई दूसरे दिन की कथा पूरी हुई दूसरी गंती फट गई धीरे धीरे सातों दिनों में देखते देखते साथों ग्रंथियां फट गई बड़ा दिब रूप लेकर के वह धुंदकारी प्रगट हो गया चत्रबुज रूप लेकर हाथ जोड़कर भागवत की महमा को गाने लगा धन्यां भागवती वारता प्रेत फीरा विनासे नी सबता हो पीत था धन्यां कृष्ण लोग के फलप्रदा धन्यां भागवत की कथा जो हमारे जैसे आतताई को तरंतारन कर दिया बार बार भागवत भगवान को धन्याबाद देने लगा बोलो भागवत भगवाने की भगवान का विमान आया धुंदकारी उस पर बैठ कर जाने लगा तो गोकरन ने भगवान के पारसदों से पूछा भाई कथा तो सबने सुनी पर बिमान धुंदकारी भर को क्यों आया सबको आना चाहिए तो बड़ी अच्छी बात बोली भगवान के पारसदों ने बहिया कथा तो सबने सुनी पर जीवन में उतारी किसी ने नहीं जीवन में उतारी केवल धुंदकारी ने है और जो कथा को जीवन में उतारता है वही परमात्मा के धम को जाता है तो भगवान की गथा भक्ति श्रखाती भगवान की गता परमात्मा के चरणों में सुख्दा सिखाती भगवान की गता सोय हुए को जगाती भगवान की भक्ती सव को भी स्यू बनाती है